नमस्कार दोस्तों, Arnab Goswami को मीडिया का Narendra Modi बनाने की मुहिम का मैं स्वागत करता हूं। आज देश के सारे के सारे लुटियंस जोन के दलाल जो दुनिया भर की दलाली करके भी TRP नहीं हासिल कर पाए, तब यह कहकर खुद को सांत्वना दे रहे हैं कि Arnab Goswami ने मुंबई के दर्शकों को पैसे देकर TRP खरीदी है। सच तो यह है कि सभी शहरों की रेटिंग में मुंबई में आर भारत की जो TRP रेटिंग है वो सबसे कम है। सच को झेल नहीं पाए तो रिपब्लिक भारत जैसे सच दिखाने वाले न्यूज चैनल पर बचकाना आरोप लगा नंगे होकर नाचने लगे। और सबसे जरूरी बात, जब कुछ साल पहले विदेशी मुद्रा के घोटाले के आरोप सच पाए जाने पर NDTV के प्रमोटर्स को नोटिस भेजा गया था, तब सारे सेक्युलर मीडिया के मठाधीश और कई रिटायर्ड जज यह कहने लगे थे कि भारत में मीडिया को डराने की कोशिश की जा रही है, मीडिया की आवाज को दबाया जा रहा है। मोदी सरकार यह चाहती है कि मीडिया मनमाफिक काम करे। लेकिन जब महाराष्ट्र सरकार Arnab Goswami के रिपब्लिक को पिछले एक साल से किसी न किसी बहाने प्रताड़ित करती है, तब यह दोगले खुशी मनाने लगते हैं। तब इनके लिए चौथा स्तंभ खतरे में नहीं लगता। तब यह नहीं कहते कि मीडिया की आवाज को दबाया जा रहा है। Arnab Goswami ने अपना पत्रकारिता का करियर राजदीप सरदेसाई के जूनियर के तौर पर शुरू किया था। कई सालों तक C N I B N में राजदीप सरदेसाई के जूनियर थे। उसके बाद अर्नब टाइम्स now में गए और उन्हें टाइम्स now में प्राइम टाइम एंकरिंग की जिम्मेदारी दी गई। तब उस शो से वह पूरे भारत में फेमस हो गए। दरअसल आज ये जो राहुल कंवल, चित्रा त्रिपाठी, Ravish Kumar, राजदीप सरदेसाई और आशुतोष जैसे तमाम लोग Arnab Goswami पर हमले कर रहे हैं और सभी चैनल एक गठबंधन बनाकर अर्नब के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं, यह एक कुंठित मानसिकता है, क्योंकि ये सारे के सारे आज भी अपने अपने मालिकों की गुलामी कर रहे हैं और कभी इनके ही बीच में इनके जूनियर के तौर पर काम करने वाला Arnab Goswami अपने खुद के चैनल का मालिक बन गया। इस सच्चाई को ये लोग पचा नहीं पा रहे। और Arnab Goswami ने पहले से स्थापित बड़े बड़े मठाधीश चैनलों को TRP में काफी पीछे छोड़ते हुए अपने चैनल को नंबर वन बना दिया और यह भी ये मठाधीश हजम नहीं कर पा रहे। फिर मनुष्य की साइकोलॉजी भी होती है, जब वह किसी की बराबरी नहीं कर सकता तब वह उसके ऊपर कीचड़ उछालना शुरू कर देता है। लेकिन ये लोग भूल जाते हैं कि इन्होंने जो Narendra Modi के साथ किया वही ये Arnab Goswami के साथ कर रहे हैं। सबको पता है कि जब Arnab Goswami ने टाइम्स now छोड़ा तब टाइम्स now channel का क्या हाल हुआ। सच्चाई यही है कि लोग Arnab Goswami को पसंद करते हैं, लोग उनका शो देखते हैं। अब यदि दूसरे चैनल वाले जल रहे हैं तो उन्हें अपने स्थान विशेष पर बर्फ से सिकाई करनी चाहिए, ना कि अर्नब का और ज्यादा प्रचार करना चाहिए।
ये मूर्ख जोश में आकर Arnab Goswami का ही प्रचार कर रहे हैं और अब हालात ऐसे हो गए हैं कि लोग रिपब्लिक नहीं देखना चाहते तो भी रिपब्लिक इसलिए देख रहे हैं कि देखूं तो सही आखिर हुआ क्या है। महाराष्ट्र सरकार और उनका तंत्र इतना असहाय हो चुका है कि कंगना रनौत के सच को न झेल पाए और प्रतिशोध में उसका घर गिरा दिया। पालघर और सुशांत के आरोपियों को बचाने के लिए पुलिस की दशकों से बनाई इज्जत गंवा दी और अब अर्नब के खिलाफ मुंबई पुलिस कमिश्नर जैसे शक्तिशाली पद की गरिमा को दांव पर लगा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके खुद की धज्जियां उड़ा रहे हैं। खैर, धन्यवाद मुंबई पुलिस कमिश्नर परमवीर सिंह जी का, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके रेटिंग का ऐसा फार्मूला बता दिया कि एक राष्ट्रवादी चैनल मिसाइल बन गया। एफ I R में नाम India Today ग्रुप का और मुंबई पुलिस कमिश्नर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में नाम ले लिया रिपब्लिक भारत का। कमिश्नर साहब ने cooker me se chane निकाल लिए और खाली कुकर गैस पर चढ़ा दिया। मुंबई पुलिस कमिश्नर एक बहुत बड़ी पोस्ट होती है। TRP मुद्दे पर मुंबई पुलिस कमिश्नर का खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करना ही सवालों के घेरे में खड़ा करता है कि यह सिर्फ एक बदले की कार्रवाई है। पहली बार मैं देख रहा हूं कि पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ बातें बताई और सारे के सारे लुटियंस मीडिया उनसे सहमत हो गए, वरना तमाम सबूतों के बाद भी ये मीडिया पहले पुलिस पर ही सवाल उठाया करते थे। दरअसल यह सुविधावादी मीडिया है। परमजीत सिंह के आरोप हैं कि रिपब्लिक और दो छोटे चैनल्स ने उन दो हज़ार घरों के मालिकों को महीने के चार सौ से पाँच सौ रुपए दिए ताकि ज्यादा से ज्यादा वक्त इस चैनल्स को चलाते रहे, जिससे इनकी TRP रेटिंग बढ़े। यदि पाँच सौ रुपए प्रति घर और प्रति महीने भी मान लिया जाए तो भी दस लाख रुपए महीने के बनते हैं। क्या दस लाख रुपए महीने के खर्च पर चालीस हजार करोड़ का धंधा बनता है? ऐसा पॉसिबल ही नहीं। एडवर्टाइजर दो तीन सप्ताह की TRP रेटिंग पर निर्णय लेते हैं। रेटिंग में लंबे समय की स्थिरता के बाद एडवर्टाइजर कोई निर्णय लेते हैं। महीने के चार सौ पाँच सौ के लिए कोई व्यक्ति चौबीस घंटे टीवी चलाएगा और उस पाँच सौ में से साढ़े तीन सौ सेट टॉप बॉक्स का किराया देगा। और मजे की बात यह है कि कुल TRP मीटर में से सिर्फ पॉइंट टू परसेंट मीटर ही मुंबई में लगे और मात्र पॉइंट टू परसेंट मीटरों से छेड़छाड़ करके कोई व्यक्ति इतना बम्पर TRP कैसे पालेगा? परमजीत सिंह बार बार केवल मुंबई में लगे TRP बॉक्स की संख्या का जिक्र कर रहे हैं। देश भर के बॉक्स की संख्या नहीं बताई और ना किसी पत्रकार ने पूछा। TRP बॉक्स मैनिपुलेशन में शिकायतकर्ता BARC है, जो TRP बॉक्स और रेटिंग को हैंडल करता है। ये सारा डेटा BARC के पास रहता है, यानी इंफॉर्मेशन BARC से लीक हुई। इसके बावजूद BARC को जांच से बाहर रखा गया, क्यों?
मैनिपुलेशन के नतीजे मुंबई में लगे सिर्फ दो हज़ार TRP बॉक्स से निकाले गए। TRP बॉक्स की इतनी कम संख्या से कई करोड़ की एडवर्टाइजमेंट से मिलने वाली रेवेन्यू को अपने पक्ष में कर लेने की बात सोचना भी मूर्खता है। मुंबई पुलिस यह कैसे साबित करेगी कि TRP बॉक्स वाले इन दो हज़ार घर मालिकों को पैसा रेटिंग मैनिपुलेशन के लिए दिया गया? बिजनेस प्रमोशन का कोई भी तरीका सामने रखा जा सकता है जिसे TRP बॉक्स बॉक्स से जोड़ना लगभग नामुमकिन है। दरअसल मुंबई पुलिस यह कभी साबित नहीं कर पाएगी कि Arnab Goswami ने पैसे लेकर TRP खरीदी है, क्योंकि TRP मीटर सिर्फ मुंबई में ही नहीं लगे होते, बल्कि जो BARC संस्था है, यह BARC संस्था पूरे भारत के तीस हजार घरों में TRP मीटर लगाती है और यह हर हफ्ते हर घर बदल दिए जाते हैं। ऐसा नहीं है कि पहले हफ्ते जिस घर में TRP मीटर लगा था फिर अगले हफ्ते भी उसी घर में लगा होगा। कुल मिलाकर मुंबई पुलिस इस मामले में मुंह की खाने वाली है। यदि कोई मामला है भी तो यह प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ई डी का मामला है, ना कि पुलिस का। कोर्ट में पहली सुनवाई में ही परमजीत सिंह के नेतृत्व वाली मुंबई पुलिस मुंह की खाएगी और फायदा रिपब्लिक को मिलेगा। Thank you very much. जय हिंद।